जय महाकाल, जय श्री कृष्णा। दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि अगर आप अपने घर में दक्षिणावर्ती शंख को रखते हैं तो इसके क्या-क्या लाभ हैं। और कई सारे लोग ऐसे भी हैं जो दक्षिणावर्ती शंख को घर में रखते भी हैं और उसकी पूजा पाठ भी करते हैं। तो ऐसा क्यों किया जाता है, इसके पीछे का क्या रहस्य है और दक्षिणावर्ती शंख रखने के हमें क्या-क्या फ़ायदे हैं। तो दोस्तों, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा, हमारे इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो दोस्तों, हमारे शास्त्रों में वामवर्ती शंख, दक्षिणावर्ती शंख, टाइगर शंख, ऐसे कई प्रकार के शंख का उल्लेख किया गया है। हर शंख का अपना अलग-अलग कार्य है और हर शंख के अलग-अलग फायदे भी हैं। लेकिन इन सभी शंखों में से मैं आपको आज दक्षिणावर्ती शंख के फायदे के बारे में बताने वाली हूँ। दोस्तों, जो दक्षिणावर्ती शंख होता है बहुत ही पूजनीय होता है और घर में, घर के मंदिर में दक्षिणावर्ती शंख को रखने से जीवन में सुख शांति आती है, आपके घर परिवार में सुख शांति आएगी, उन्नति होगी। दोस्तों, माना जाता है और शास्त्रों में भी ऐसा लिखा हुआ है कि घर के मंदिर में दक्षिणावर्ती शंख रखने से घर में दरिद्रता कभी नहीं आती है। दरिद्रता अगर है भी तो चली जाएगी। दोस्तों, दक्षिणावर्ती जो शंख है बहुत ही प्रभावशाली है और इसे घर में रखने से जीवन में, परिवार में सुख शांति समृद्धि बढ़ता है और कभी भी दरिद्रता वास नहीं करती है। इसीलिए कई सारे लोग अपने घर में दक्षिणावर्ती शंख को रखते हैं और उसकी पूजा पाठ करते हैं। अगर आप भी आर्थिक तंगी से परेशान हैं, आपके घर में भी दरिद्रता का वास हो गया है, आप आर्थिक तंगी से अत्यधिक परेशान हो गए हैं, तो आपको अपने घर में दक्षिणावर्ती शंख को जरूर रखना चाहिए और उसकी रोज पूजा करनी चाहिए। साथ ही साथ आप इसके साथ माता लक्ष्मी की भी रोज पूजा करें और उनके सम्मुख थोड़ा सा भोग मीठा में जरूर रोज के रोज अर्पण करें। ऐसा करने से मैं आपको सत्तर प्रतिशत तक गारंटी देती हूँ कि आपकी घर की जो भी आर्थिक स्थिति है वो पहले से बहुत ज़्यादा बेहतर हो जाएगी और माता लक्ष्मी की आपको असीम कृपा प्राप्त होगी। तो दोस्तों, आपको यह वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जय श्री कृष्ण, जय माँ लक्ष्मी लिखकर ज़रूर बताएं।